हम कर रहे हैं 11th home science और आज हम हमारे उस टॉपिक की बात करेंगे जिसके बिना हमारी लाइफ लगभग इम्पॉसिबल है। यानी हम करेंगे हमारा सिक्स चैप्टर जो कि है संचार माध्यम और संचार प्रौद्योगिकी। और आज के भाग में हम बात करेंगे संचार के अर्थ की और संचार के वर्गीकरण की। तो आइए शुरू करते हैं। मानव जीवन के लिए संचार आधारभूत और अति आवश्यक है। यानी जैसे हमारे लिए खाना पीना, सोना, सांस लेना ये सब अति आवश्यक हैं, उसी तरह से हमारे लिए संचार भी आधारभूत है और अति आवश्यक है। यह धरती पर जीवन आरंभ होने के समय से ही विद्यमान रहा है। यानी धरती पर जब से मनुष्य है, जब से जीवन है, तब से ही संचार है। इसके माध्यम, इसके तरीके ज़रूर अलग-अलग हो सकते हैं। अब हम अगर बात करें आधुनिक समय की, यानी प्रेजेंट टाइम की अगर हम बात करें, वर्तमान समय की, तो तेज़ी से विकसित होती प्रौद्योगिकियों के साथ लगभग हर सप्ताह बाजार में नई संचार विधियां और उपकरण आ गए हैं। देखिए, आज टाइम बहुत ज़्यादा एडवांस है, तो जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई है। डेली न्यू न्यू टेक्निक्स आ रही हैं मार्केट में, और हम ये कहें हर हफ्ते हर महीने बाज़ार में नई संचार की विधियां और नए नए उपकरण आ रहे हैं। हम इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि पहले हमारे जो फ़ोन थे वो बेसिक फ़ोन थे, उसके बाद लैंडलाइन बेसिक फ़ोन से मोबाइल फ़ोन पे आए हम। उसके बाद जो मोबाइल फ़ोन थे वो भी स्मार्ट नहीं थे, उसके बाद स्मार्टफोन्स आ गए और उसके बाद उसमें कुछ नए नए फीचर्स हर हफ्ते हर महीने हम कहीं जुड़ते ही जाते हैं। तो technology day by day advance हो रही है, तो संचार की जो विधियां हैं, उपकरण हैं, वो भी एडवांस होते जा रहे हैं। इनमें से कुछ अपनी गुणवत्ता और उपयोग के कारण लोकप्रिय हो गए हैं और काफ़ी समय से कायम हैं। यानी हम इसे एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, ऐसे फ़ोन जिनका कैमरा अच्छा है, स्पीड अच्छी है, मेमोरी कार्ड या कुछ ऐसे फंक्शंस हैं कि जिनके कारण वो बहुत समय से कायम हैं और अपनी लोकप्रियता बनाए हुए हैं। देखिए बच्चों, ये कुछ इमेजेस हैं, आपकी बुक में भी दी हुई हैं। ये इनके बीच में संचार चल रहा है, बातचीत चल रही है, स्टूडेंट और टीचर है, यहाँ कुछ फ्रेंड्स हैं जिनके बीच में संचार चल रहा है, लेकिन इनकी बातचीत के अलावा भी यहाँ पर संचार के कुछ साधन हैं, संचार के कुछ तरीके हैं, उन्हीं की आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि संचार क्या है, व्हाट इज़ कम्युनिकेशन। सबसे पहले हम इसका अर्थ जान लेते हैं, फिर हम इस वर्ड की बात करेंगे, इस शब्द की, संचार की, कम्युनिकेशन की। तो पहले अर्थ जान लेते हैं कि संचार विविध परिस्थितियों पर विचार और चिंतन करने। विविध परिस्थितियों यानी कि वो परिस्थितियां अच्छी भी हो सकती हैं, बुरी भी हो सकती हैं, फॉर्मल बातचीत हो सकती है, इनफॉर्मल हो सकती हैं।
घर की परिस्थितियाँ, बाहर की परिस्थितियाँ, किसी भी तरह की जो परिस्थितियाँ हैं उन पर विचार और चिंतन करने, उनका अवलोकन करने, उन्हें समझने, उनका विश्लेषण करने और फिर इन सबको विभिन्न संचार माध्यमों के द्वारा दूसरों तक संप्रेषित करना, यानी दूसरों तक पहुंचाना। कोई विचार, कोई मत, कोई तथ्य, कोई आइडिया, कोई इन्वेंशन, कोई भी चीज़ दूसरों तक पहुंचाना, दूसरों तक संप्रेषित करना, यही प्रक्रिया क्या कहलाती है? संचार कहलाती है। आम से शब्दों में अगर हम कहें, बिल्कुल साधारण सी भाषा में, तो कोई भी बातचीत है उसको हम क्या कहते हैं? संचार कहते हैं। ठीक है, यह स्वयं देखने या अवलोकन करने, सुनने या ध्यान देने, यानी सबसे पहले तो स्वयं देखने, हम खुद किसी आइडिया को, किसी विचार को, किसी तथ्य को, मत को पहले हम खुद देख रहे हैं, अवलोकन कर रहे हैं, उसको सुन रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं और फिर उसे दूसरों के साथ, औरों के साथ विचारों, मतों, अनुभवों, तथ्यों, जानकारी, प्रभाव, अवसर और संवेगों के आदान प्रदान से भी संबंधित है। यानी कि हम कोई सूचना दूसरे को दे रहे हैं, ले रहे हैं, कोई भी फैक्ट है, कोई जानकारी है, कोई आइडिया है, कोई फीलिंग है, कोई विचार है, कोई न्यूज़ है, कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको हम क्या कहते हैं? संचार कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इस शब्द की, संचार शब्द। देखिए, ये जो शब्द है संचार, इंग्लिश का एक वर्ड है कम्युनिकेशन। क्या वर्ड है? कम्युनिकेशन। आपको इजी हो इसके लिए मैं इसकी स्पेलिंग भी लिख देती हूँ, ठीक है, क्योंकि पूरे इस लेसन में हम बार-बार इसकी बात करेंगे तो हमें पता होना चाहिए इस वर्ड के बारे में। ये जो शब्द है कम्युनिकेशन, संचार शब्द इसी का पर्याय है और ये लैटिन का वर्ड है कम्युनिस। क्या वर्ड है लैटिन का? कम्युनिस, इससे निकला है जिसका अर्थ है सर्वसामान्य, कॉमन या जनरल। ठीक है, इसलिए यह न केवल विचारों और मतों को व्यक्त करने या ज्ञान और सूचना को प्रदान करने से संबंधित है, बल्कि इसमें विषय को बिल्कुल उसी अर्थ में समझना भी शामिल है जो संप्रेषक और ग्राही के लिए समान हो। तो सबसे पहले हम कुछ शब्द जान लेते हैं जिससे इसकी डेफिनेशन को समझना और आसान हो जाएगा। हम जान लेते हैं ये संप्रेषक क्या है और ग्राही क्या है। देखिए, ये दोनों वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि पूरे लेसन में बार-बार हम इनकी चर्चा करेंगे, तो एक बार अगर हम समझ लें तो हमारे लिए समझना और भी ईजी हो जाएगा। संप्रेषण यानी जिसे हम कहते हैं सेंडर, ठीक है, यानी कि सूचना को देने वाला, सूचना को भेजने वाला, उसे हम कहते हैं संप्रेषक, ठीक है, यानी कि सेंडर। ग्राही यानी प्राप्तकर्ता, सूचना को जो ग्रहण कर रहा है, प्राप्त कर रहा है, रिसीव कर रहा है, ठीक है। ग्राही को हम इंग्लिश में बोलते हैं रिसीवर। तो हमने दो शब्द समझ लिए, सेंडर और रिसीवर। सेंडर जो सूचना दे रहा है, कोई भी तथ्य, कोई भी विचार शेयर कर रहा है। ग्राही यानी कि जो प्राप्त कर रहा है, प्राप्तकर्ता। अगर हम आज के वीडियो का एग्जाम्पल लें तो आज मैं आपको ये लेसन पढ़ा रही हूँ, समझा रही हूँ, सूचनाएं आपको दे रही हूँ, मीनिंग्स बता रही हूँ, तो आज मैं क्या हूँ? सेंडर हूँ, यानी कि संप्रेषक हूँ, ठीक है। और आप सूचनाओं को समझ रहे हैं, मैं जो बता रही हूँ वो तथ्य आप मुझसे ले रहे हैं, तो आप क्या हैं, आप ये वीडियो देख रहे हैं, लेसन को समझ रहे हैं, तो आज आप हैं ग्राही यानी कि प्राप्तकर्ता यानी कि रिसीवर, ठीक है। अब हमने ये शब्द समझ लिए, अब हम फिर से डेफिनेशन पे आते हैं कि संचार का अर्थ केवल ये नहीं है कि मैंने अपने विचार या मत व्यक्त कर दिए, आपको कोई ज्ञान दे दिया या कोई सूचना दे दी, लेकिन इसमें विषय को उसी अर्थ में समझना भी शामिल है। जो मैं कहना चाहती हूँ अगर आप वो नहीं समझ रहे तो यह सही संचार नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, आपको फ्रेंच लैंग्वेज नहीं आती, ठीक है, और यह पूरा लेसन हिंदी में पढ़ाने के बजाय मैं आपको फ्रेंच लैंग्वेज में पढ़ा दूँ, संस्कृत में पढ़ा दूँ, सिंधी लैंग्वेज में या किसी भी ऐसी लैंग्वेज में जो आपको नहीं आती, तो आप इस लेसन को नहीं समझ पाएंगे। अब मैंने तो अपने विचार व्यक्त कर दिए, मत व्यक्त कर दिए, आपके साथ सूचना को प्रदान कर दिया, आपको ज्ञान दे दिया, लेकिन जो मैं कहना चाह रही हूँ उसी अर्थ में आप नहीं समझ रहे हो, तो यह प्रभावी संचार नहीं है, ठीक है। तो व्यक्तियों के बीच संदेश द्वारा संपूर्ण आशय पहुंचाने का चैतन्य प्रयास ही प्रभावी संचार कहलाता है, यानी इसमें मीनिंग भी शामिल है। ऐसा मीनिंगफुल संदेश होना चाहिए जो दूसरे को समझ आ रहा है, उसे हम क्या कहेंगे? प्रभावी संचार। तो संचार की जो एक ये प्रक्रिया है, एक सतत प्रक्रिया है, यानी ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। शॉर्ट क्वेश्चंस में आपसे पूछा जा सकता है, आपको ध्यान रखना है कि ये प्रक्रिया रुकती नहीं है, लगातार चलती रहती है, निरंतर चलने वाला एक प्रोसेस है, इसलिए हम इसे कहते हैं एक सतत प्रक्रिया। यह घर, स्कूल, समुदाय और उससे भी आगे सामुदायिक जीवन के सभी क्षेत्रों में व्याप्त है, यानी ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जहां पर संचार व्याप्त नहीं है। फिर चाहे हमारा घर है, वहां हम अपने फैमिली मेम्बर्स से बात कर रहे हैं, हमारा स्कूल है जहां हम अपने टीचर्स से, फ्रेंड से बात कर रहे हैं, प्रिंसिपल से, हमारी सोसाइटी है या कोई भी क्षेत्र है, सभी में संचार व्याप्त है। अब हम बात कर लेते हैं इसके क्लासिफिकेशन की, इसके वर्गीकरण की। बच्चों देखिए, ये जो डायग्राम है आपकी बुक में नहीं दिया हुआ, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूरा डायग्राम आपको बनाना है, क्योंकि जैसे ही आपने इस डायग्राम को समझ लिया आपको ये वर्गीकरण चुटकियों में आसानी से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम इस डायग्राम को समझ लेते हैं।
देखिए, संचार का जो वर्गीकरण है, क्लासिफिकेशन है, उसकी हम बात करेंगे चार प्रकार से। फर्स्ट है हमारा on the basis of interaction, यानी कि पारस्परिक क्रिया के आधार पर संचार कितनी तरह का होता है। तो अगर हम इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं, पारस्परिक क्रिया की, तो संचार दो तरह का होता है, एक तरफा संचार और दो तरफा संचार, यानी वन वे कम्युनिकेशन और टू वे कम्युनिकेशन। अभी हम केवल इनके नाम समझ लेते हैं, आगे हम डिटेल से इनकी चर्चा करेंगे, ठीक है। सेकंड हमारा जो है संचार के स्तरों के आधार पर, यानी कि communication on the basis of levels, उसके जो स्तर है उसके आधार पर कम्युनिकेशन कितने तरह का है, उसके आधार पर कम्युनिकेशन है छह तरह का, सिक्स टाइप्स, ओके। जिसमें पहले नंबर पे है अंतराव्यक्तिक संचार। अभी आपको सुनने में थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन अगर हम एक बार ध्यान से समझेंगे तो ये बहुत ही इजी टॉपिक है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं, ठीक है। अंतराव्यक्तिक संचार, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। मैंने आपके लिए इंग्लिश वर्ड्स भी लिख दिए हैं ताकि आपको समझने में और ज़्यादा आसानी हो जाए, ठीक है। देखिए, इसको याद करना और भी आसान है। इंग्लिश में हम इसको बोल रहे हैं इंट्रा, हिंदी में हम बोल रहे हैं अंतरा, ठीक है। सेकंड नंबर पे है अंतर्व्यक्तिक संचार समूह, यानी कि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। थर्ड नंबर पे है हमारा समूह संचार, जिसे हम कहते हैं ग्रुप कम्युनिकेशन। फोर्थ नंबर पे है जन संचार, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं मास कम्युनिकेशन। अब हमने जो अंतराव्यक्तिक किया है उसी की तरह है हमारा अंतरा संस्था संचार। ये हमारा इंट्रापर्सनल था और ये हमारा इंट्रा ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन है। और ये जो हमने किया था अंतर्वैयक्तिक, इसी की तरह है हमारा अंतः संस्था संचार, यानी कि इंटर ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन। इनकी अभी हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे थर्ड टाइप की, जो कि है on the basis of the means of communication. संचार के जो साधन हैं या संचार की जो विधियां हैं उसके आधार पर संचार के कितने प्रकार हैं। तो अगर हम साधन या विधि की बात कर रहे हैं तो संचार के दो प्रकार हैं, शाब्दिक अथवा मौखिक संचार, जिसे हम कहते हैं वर्बल कम्युनिकेशन। नाम से स्पष्ट हो रहा है, जो शब्दों के माध्यम से किया जाता है। अगला है गैर शाब्दिक संचार, यानी कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अब आपको लग रहा होगा बिना शब्दों के कैसा संचार होता है, अभी हम डिटेल से आगे इसकी भी बात करेंगे। फोर्थ हमारा टाइप है on the basis of senses, कि हम कितनी इंद्रियों को काम में ले रहे हैं उसके आधार पर। तो इंद्रियों की अगर हम बात करें तो उसके आधार पर हमारा जो संचार है वो तीन तरह का है। सबसे पहला है श्रव्य यानी कि ऑडियो एड्स, सेकंड नंबर पे है दृश्य यानी कि विजुअल एड्स, है ना, और थर्ड नंबर पे है हमारा इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो कि है श्रव्य दृश्य यानी कि ऑडियो विजुअल एड्स। तो ये डायग्राम हमने समझ लिया है, आप इसे अपनी नोटबुक में बना लीजिए वीडियो पॉज करके, क्योंकि ये डायग्राम समझते ही आपको पूरा लेसन लगभग आसानी से समझ में आ जाएगा।
अब हम एक एक करके इनकी बात करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पारस्परिक क्रिया के आधार पर, on the basis of interaction. तो पारस्परिक क्रिया के आधार पर दो तरह का है हमारा, one way communication and two way communication. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक तरफा संचार की। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, इसमें एक जना शामिल है। ऐसी परिस्थितियों में जो ग्राही है सूचना प्राप्त तो करता है, पर वह प्रेषक को बदले में कुछ लौटा नहीं पाता। यानी कि मैंने आपको बताया था ग्राही रिसीवर जो कि सूचना प्राप्त करता है, ठीक है, सेंडर यानी कि प्रेषक जो कि सूचना को देता है। तो जब वन वे कम्युनिकेशन होता है उसमें क्या होता है, सूचना तो हम प्राप्त कर लेते हैं लेकिन सेंडर को हम कोई फीडबैक नहीं दे पाते, कोई प्रतिक्रिया नहीं दे पाते, कोई प्रतिपुष्टि नहीं दे पाते। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हमारा आज का वीडियो। आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं क्या हूँ, सेंडर हूँ, ठीक है, आप क्या हैं, रिसीवर। अब आज की जो परिस्थितियां हैं, आप ग्राही हैं, आप सूचना प्राप्त तो कर रहे हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, ग्राही सूचना प्राप्त तो करता है, यानी आप आज की जो इंफॉर्मेशन है लेसन की वो प्राप्त तो कर रहे हैं, लेकिन प्रेषक को यानी सेंडर को, मैं क्या हूं आज, सेंडर हूं, आपको सूचना दे रही हूं, आप बदले में कुछ लौटा नहीं पाते। कहने का आशय है, अगर आप मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं, कुछ भी बातचीत करना चाहते हैं, तो आप कोई रिस्पॉन्स नहीं दे सकते हैं। इसलिए हम इसको कहते हैं एक तरफा संचार। आप मुझसे क्वेश्चन पूछ तो सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कुछ बता सकते हैं, लेकिन मैं आपको उसका तुरंत रिप्लाई नहीं कर सकती, मैं आपको बाद में रिप्लाई करूंगी, है ना। इसलिए हम इसको कहते हैं वन वे कम्युनिकेशन, यानी कि एक तरफा संचार। इसके कुछ और एग्जाम्पल्स हैं जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसका एक एग्जाम्पल है भाषण। देखिए कोई नेता या कोई भी भाषण दे रहा है, अब वो क्या कर रहा है, वो अपना भाषण देता जा रहा है, लेकिन हम सिर्फ सुन सकते हैं कि वो अपने भाषण में क्या कह रहा है। हम उससे बीच बीच में बात नहीं कर सकते। ऐसा नहीं हम क्वेश्चन पूछेंगे फिर वो रिप्लाई करेगा तो वो भाषण नहीं होगा। तो भाषण में क्या होगा, केवल सेंडर आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है, जो रिसीवर है वो रिस्पॉन्स नहीं दे सकता, फीडबैक नहीं दे सकता, तत्काल नहीं दे सकता। बाद में तो दे सकता है लेकिन तत्काल नहीं दे सकता, है ना। कोई व्याख्यान है या कोई प्रवचन है, किसी के भी प्रवचन है, चाहे आप लाइव सामने सुन रहे हैं, रेडियो पे सुन रहे हैं, टीवी पे सुन रहे हैं, अब आप अपना रिस्पॉन्स, फीडबैक, कोई भी क्वेश्चन तुरंत नहीं दे सकते, है ना। रेडियो या म्यूज़िक सिस्टम पर संगीत सुनना, आप म्यूज़िक सुनते हैं, म्यूज़िक सुनना सबको अच्छा लगता है, मैं भी सुनती हूँ, लेकिन हम किसी म्यूज़िक सिस्टम पे, रेडियो पे कोई संगीत सुन रहे हैं, अब मैं उस सिंगर को कहना चाहूँ कि तुम्हारा गाना मुझे अच्छा लगा या यहाँ पर इसका मतलब क्या है या कुछ भी, तो मैं उससे तुरंत बातचीत नहीं कर सकती। ये वन वे कम्युनिकेशन है, ठीक है। यानी मैं सिर्फ जो रिसीवर है मैं हूँ, है ना, तो मैं सिर्फ सेंडर की इंफॉर्मेशन को, सेंडर के म्यूज़िक को एंजॉय कर सकती हूँ, अपना रिस्पॉन्स, अपनी फीडबैक तुरंत नहीं दे सकती। इसका एक और एग्जाम्पल है टेलीविज़न पर कोई भी मनोरंजक कार्यक्रम देखना। टीवी हम सब देखते हैं, मैं भी देखती हूँ, आप भी देखते हो। अब टीवी पर कोई भी हम कार्यक्रम देख रहे हैं, फिर चाहे वो न्यूज़ है, कोई मूवी है, कोई सीरियल है, कार्टून है, है ना। अब हम उसको देख सकते हैं, सूचना ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन हम चाहें कि हम उसके प्रोड्यूसर से, डायरेक्टर से, सिंगर से, एक्टर से, एक्ट्रेसेस से हम उनको कोई फीडबैक दे पाएँ, तुरंत कोई रिस्पॉन्स दे पाएँ, कोई क्वेश्चन पूछ पाएँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसीलिए इसे हम कहते हैं वन वे कम्युनिकेशन, यानी कि इसमें केवल और केवल किसका रोल होता है, सेंडर का, ठीक है। रिसीवर की फीडबैक का, रिसीवर के रिस्पांस का इसमें रोल नहीं होता है, इसलिए इसे कहते हैं एक तरफा संचार। अगला इसका एग्जाम्पल है वेबसाइट पर सूचना ढूँढने के लिए इंटरनेट का उपयोग करना। आप वेबसाइट पे किसी भी तरह की सूचना ढूंढ सकते हैं, गूगल पे, यूट्यूब पे, किसी भी चीज़ का यूज़ करके। अब आप जो इन्फॉर्मेशन ढूंढ रहे हैं, आप वो ज्ञान, वो तथ्य, वो सूचना हासिल तो कर लेते हैं, लेकिन आप सोचें बदले में अपना रिस्पॉन्स या फीडबैक दे, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं, वन वे कम्युनिकेशन के। अब हम बात कर लेते हैं इसके सेकेंड टाइप की, जो कि है टू वे कम्युनिकेशन, दो तरफा संचार। अभी हमारा फर्स्ट टाइप ही चल रहा है जिसके अंतर्गत दो इसके क्लासिफिकेशन है। कौन सा है फर्स्ट टाइप हमारा? On the basis of interaction, ठीक है। तो दो तरफा संचार यह एक ऐसा संचार है जो दो या अधिक व्यक्तियों के बीच में होता है। अब नाम से ही स्पष्ट है, दो तरफा, टू वे, है ना। तो इसमें कितने व्यक्ति शामिल हैं? दो या दो से अधिक व्यक्ति। अब क्या होता है, यहाँ पर एक दूसरे से संप्रेषण करने वाले, यानी कम्युनिकेशन जिनके बीच में हो रहा है, सभी पक्ष मतों, विचारों, सूचना आदि का आदान प्रदान शाब्दिक या अशाब्दिक रूप में करते हैं। अब आगे बढ़ें तो इससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि शाब्दिक कम्युनिकेशन तो हमें समझ में आ रहा है कि हम, मैं आपको शब्दों से बोलकर बता रही हूँ, आप मुझसे कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं कमेंट बॉक्स में शब्दों में लिखकर, लेकिन ये अशाब्दिक क्या है? देखिए, अशाब्दिक कम्युनिकेशन यानी जहाँ हम शब्दों का उपयोग नहीं करते। अभी आगे हम डिटेल में इसकी बात करेंगे। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ। व्हाट्सएप पे आप जितनी भी स्माइलीज यूज़ कर रहे हैं वो अशाब्दिक संचार का ही एक साधन है। या मैंने किसी को यूँ कहा, it means I like it, है ना, हमने किसी को यूँ कर दिया या हमने किसी को इस तरह से इशारा कर दिया, ये सारा क्या है, अशाब्दिक है। तो जहाँ टू वे कम्युनिकेशन होता है वहाँ पर एक दूसरे से संप्रेषण करने वाले सारे पक्ष सूचना, मत, विचार सबका आदान प्रदान करते हैं। इसके हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मोबाइल फ़ोन पर बात करना, आप किसी से भी मोबाइल फ़ोन पर बात कर रहे हैं, आपने कोई बात रखी, अपनी सूचना, कोई मत, कोई तथ्य, विचार, अपनी फीलिंग्स अब सामने वाला आपको रिप्लाई कर रहा है, फिर आपने रिस्पॉन्स दिया, सामने वाले को बात अच्छी लगी नहीं लगी, तो आप तुरंत जो फीडबैक भी दे रहे हैं, रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं, उसी वक्त आप सेंडर भी हैं, थोड़ी देर बाद आप रिसीवर हैं, फिर सेंडर हैं, फिर रिसीवर हैं, तो ये दोनों तरफ से कम्युनिकेशन चल रहा है, ठीक है। इसका एक और एग्जाम्पल है माँ के साथ भविष्य की योजनाओं पर विचार विमर्श करना। आप अपनी माता से फ़ोन पर बात कर रहे हैं, अपनी मदर से, कि मुझे ये कंपनी ज्वाइन करनी है या मैं ये जॉब करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, मेरे टेंथ में इतने परसेंटेज आए हैं, मुझे साइंस लेनी है। अब वो आपको कह रहे हैं ठीक है आपका डिसीज़न सही है या मुझे आपका डिसीज़न सही नहीं लग रहा, तो अब ये टू वे कम्युनिकेशन चल रहा है, यानी दोनों तरफों से ही संचार चल रहा है, सेंडर और रिसीवर, ठीक है। चैटिंग के लिए इंटरनेट का प्रयोग करना। अभी थोड़ी देर पहले हमने इंटरनेट का प्रयोग किया था, लेकिन फ़र्क क्या था कि वहाँ हम वेबसाइट पे कोई सूचना ढूंढ रहे हैं, उस वक्त हम अपना फीडबैक या रिस्पॉन्स नहीं दे सकते। यहाँ पर चैटिंग चल रही है इंटरनेट पे, तो चैटिंग में क्या है, मैं आपसे चैट कर रही हूँ, मैंने आपको कोई मैसेज भेजा, अब आप मुझे तुरंत रिप्लाई कर सकते हैं, फिर मैंने उसका रिप्लाई किया, तो ये क्या है, टू वे कम्युनिकेशन। इसका एक और बहुत एग्जाम्पल है कोई शिशु, जब किसी बच्चे को भूख लगती है, अब बच्चे को बोलना नहीं आता, देखिए हमने बात की थी ना शाब्दिक और अशाब्दिक, तो अशाब्दिक को यहाँ हम समझ सकते हैं कि अपनी भूख जताने के लिए कोई शिशु रोता है। अब बच्चे को रो, रोना आता है लेकिन उसको बोलना नहीं आता, उसको भूख लगी या बच्चा रोया, तो उसकी अनुक्रिया में यानी उसके रिस्पॉन्स में, ये टू वे चल रहा है ना, बच्चे ने अपनी जो इन्फॉर्मेशन है, बच्चा यहाँ पे सेंडर है, रोकर उसने अपनी भूख जता दी। अब उसकी जो मदर है वो रिसीवर है, प्राप्त करता है, उसने बच्चे के रोने के माध्यम से समझ लिया बच्चे को भूख लग रही है। अब रिस्पॉन्स आएगा यानी अनुक्रिया में क्या होगा, उसकी माँ उसका पेट भरती है। तो शिशु का जो रोना है वो क्या है, मैसेज है, संदेश है, ठीक है, जो कि बच्चे की भूख को संप्रेषित कर रहा है और शिशु के जीवन के लिए आवश्यक है। इसलिए ये जो संचार है ये दो तरफा है, यानी कि ये टू वे कम्युनिकेशन है, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं सेकंड टाइप की, यानी कि संचार के स्तरों के आधार पर वर्गीकरण, on the basis of levels of communication. हमने हमारा फर्स्ट कंप्लीट कर लिया, ये हमारा सेकंड टाइप है। और सेकंड टाइप के अंतर्गत हमारे पास छह पॉइंट्स हैं। कौन-कौन से? Intrapersonal, interpersonal, group communication, mass communication, intra organisational and inter organisational. तो सबसे पहले हम फर्स्ट की बात कर लेते हैं, अंतराव्यक्तिक संचार, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। ठीक है, नाम से ही स्पष्ट है, यह स्वयं से संवाद करने से संबंधित है, यानी कि इसमें सेंडर भी हम हैं और रिसीवर भी हम हैं। इसमें हम खुद से बातचीत करते हैं। क्या आप खुद से बातचीत करते हैं?
जी हाँ, आप इसका आंसर ना नहीं दे सकते क्योंकि हम में से सारे के सारे व्यक्ति खुद से बातचीत करते हैं। कई बार हम बोलकर बातचीत करते हैं और कई बार बिना बोले बातचीत करते हैं। हम खुद से क्वेश्चन पूछते हैं, खुद ही को आंसर देते हैं, खुद को कुछ बताते हैं। तो जब हम खुद से बातचीत कर रहे हैं, इसमें कोई और शामिल नहीं है, चाहे बोलकर या बिना बोले, उसे हम कहते हैं इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन। यह अवलोकन करने, हमने कोई चीज़ देखी, फिर उसका विश्लेषण किया है और ऐसे निष्कर्षों पर पहुँचने की एक प्रकार की मानसिक प्रक्रिया है जो किसी व्यक्ति के वर्तमान, भूत और भविष्य के व्यवहार और जीवन के लिए अर्थपूर्ण है। इसको आसान से शब्दों में हम समझ लेते हैं। हमने कोई भी फैक्ट देखा, फिर उसका विश्लेषण किया। अब हमारे दिमाग में एक प्रोसेस चलता रहता है जिससे फिर हम उस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं और ये हमारे जीवन के लिए अर्थपूर्ण भी होना चाहिए। छोटा सा हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जब हम कोई एग्ज़ाम देकर एग्जामिनेशन हॉल से बाहर आते हैं तो हम क्या सोचते हैं कि आज का जो मेरा एग्ज़ाम था कैसा गया, मैंने तैयारी कैसे की थी, ठीक है, अब भविष्य यानी मेरे मार्क्स कैसे आएँगे। फिर हम खुद से बातचीत करना शुरू कर देते हैं कि सिक्स क्वेश्चन में तो मैंने आंसर ये लिखा था, जबकि मुझे ये आंसर नहीं लिखना चाहिए था, इसका आंसर तो ये था, अब मेरे मार्क्स कम आएँगे, रिजल्ट ये आएगा। फिर हम खुद से बातचीत करते हैं, लेकिन हो सकता है मेरे मार्क्स बिल्कुल सही आएँ क्योंकि मेरे बाकी क्वेश्चन सही हैं बिल्कुल, ठीक है, तो जितने मैंने मार्क्स सोचे थे हो सकता है उतने ही आ जाएं। तो ये जो खुद से बातचीत है इसी को हम कहते हैं इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन। यह एक सतत प्रक्रिया है, यानी कि कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो किसी व्यक्ति के भीतर चलती ही रहती है। हम लगभग खुद से पूरा दिन ही बातचीत करते रहते हैं। हमारे दिमाग में, मस्तिष्क में जो विचार आते रहते हैं उसे भी हम अंतरावैयक्तिक संचार ही कहते हैं। इसके हम कुछ और एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। किसी साक्षात्कार यानी इंटरव्यू, या हमारा कोई ओरल एग्ज़ाम है, मौखिक परीक्षा है, या हम होम साइंस की बात करें तो प्रैक्टिकल में जब हमारा वाइवा होता है तो उसमें उपस्थित होने से पूर्व उसका मानसिक पूर्व अभ्यास, यानी कि हमें कोई इंटरव्यू में जाना है तो हम पहले से ही सोचने लग जाते हैं, कई बार बोलकर और कई बार बिना बोले, कि अगर मुझसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मैं उसका ये आंसर दूंगा, और अगर मुझसे ये क्वेश्चन पूछा गया इस तरह से तो मैं उसका ये आंसर दूंगा, है ना। तो जब हम पहले से ही अभ्यास कर रहे हैं कि हो सकता है मुझसे ये क्वेश्चन पूछा जाए, वाइवा में मुझे खुद को किस तरह से प्रेजेंट करना है, तो इसी को हम कहते हैं अंतरावैयक्तिक संचार, ठीक है, यानी कि इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन। अब देखिए, ये व्यक्ति है, खुद से ही बातचीत कर रहा है, ये बच्चा है, खुद से बातचीत कर रहा है, क्या मैं ये काम कर सकता हूँ या मैं ये काम नहीं कर सकता, मुझे ये करना चाहिए या मुझे ये नहीं करना चाहिए। कई बार हम कोई डिसीज़न लेने से पहले बहुत बार सोचते हैं।
मुझे वहाँ जाना चाहिए या नहीं, मुझे उससे बातचीत करनी चाहिए या नहीं, मुझे ये काम करना है या नहीं करना है, तो ये सारे इसी के उदाहरण हैं, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि जो संचार है सभी क्षेत्रों में व्याप्त है, फिर चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो या शहरी क्षेत्र हो। तो अब हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं ग्रामीण क्षेत्र से, एक रूरल एरिया से। ये एक ग्रामीण महिला है जो कि अपने आप से बातचीत कर रही है और सोच रही है कि क्या मुझे मेरे बच्चे को पोलियो ड्रॉप्स पिलानी चाहिए, अगर मैं पिलाती हूँ तो मेरे बच्चे के स्वास्थ्य के लिए किस तरह से लाभदायक हो सकती है। तो ये भी इसी कम्युनिकेशन का यानी कि अंतराव्यक्तिक संचार का उदाहरण है। अब हम सेकंड बात कर लेते हैं अंतर्व्यक्तिक संचार यानी कि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। अब इसका संबंध दो या उनसे अधिक लोगों के बीच है, उसमें केवल एक जना शामिल था, यानी हम खुद सेंडर भी हम थे और रिसीवर भी हम थे। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ दो लोगों के बीच आमने सामने होने की स्थिति में विचारों और मतों की साझेदारी से है। यह औपचारिक अथवा अनौपचारिक स्थिति में संपन्न हो सकता है। अब ये औपचारिक और अनौपचारिक स्थिति क्या है? देखिए, संचार है, जो बातचीत है, ये दो तरह की होती है, फॉर्मल और इनफॉर्मल। फॉर्मल से हमारा आशय है हम स्कूल में हमारे प्रिंसिपल से, टीचर से बात कर रहे हैं, किसी कंपनी में हमारे बॉस से बात कर रहे हैं, या जहां हम नौकरी कर रहे हैं उसके मालिक से बात कर रहे हैं। तो ये जो सारी बातचीत है, या किसी उच्च अधिकारी से बात कर रहे हैं, ये जो सारी बातचीत है ये फॉर्मल है, औपचारिक है। अनौपचारिक की हम बात करें, घर पे हम हमारे परिवार के सदस्यों से बात कर रहे हैं, अपने फ्रेंड सर्कल में फ्रेंड से बात कर रहे हैं, अपने सिबलिंग से बात कर रहे हैं, तो ये जो बातचीत होगी ये कौन सी होगी? अनौपचारिक। तो ये औपचारिक भी हो सकता है और स्थिति जो है वो अनौपचारिक स्थिति में भी संचार संपन्न हो सकता है। इस प्रकार के संचार के लिए संचार के विविध साधनों का उपयोग किया जा सकता है, जैसे शारीरिक संचालन, मुख मुद्राएं, हाव भाव, भंगिमाएं, लिखित पाठ, शब्द, ध्वनि जैसे मौखिक तरीकों का प्रयोग किया जा सकता है। अब विविध साधन कौन-कौन से हैं, वैसे तो हम आगे डिटेल से बात करेंगे, एक बार शॉर्ट में हम इसकी चर्चा कर लेते हैं कि हमारे जो फेशियल एक्सप्रेशंस हैं, हमारे जो हाव भाव हैं, है ना, हमारे जो बॉडी लैंग्वेज है, हमारा आई कांटेक्ट है, ये सारे के सारे हम इसमें उपयोग कर सकते हैं। जैसे इसका एक उदाहरण हम ले लेते हैं, पढ़ाई के दौरान या कोई प्रयोग करने के दौरान आने वाली समस्याओं के बारे में अपने मित्र से बातचीत करना। आपका प्रैक्टिकल चल रहा है, अब आपको कुछ समझ नहीं आ रहा या आपको किसी से कुछ डिस्कस करना है, अब अपने फ्रेंड को बता रहे हैं, उसने फिर आपको रिप्लाई किया, फिर आपने रिप्लाई किया, उसने कुछ पूछा, या फिर आप स्टडीज़ कर रहे हैं, आपको कोई बात नहीं समझ आ रही, क्लास में टीचर आपको पढ़ा रही है, आपने कोई क्वेश्चन पूछा, टीचर ने रिप्लाई किया, तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये इसी के अंतर्गत आती हैं। या किसी परिसंवाद में भाग लेना जिसके बाद प्रश्न उत्तर सत्र हो। प्रश्न उत्तर सत्र यानी कि आपको जब मौका दिया जाता है कि अब आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई मिलेगा, है ना, किसी भी तरह का, उसको हम कहते हैं प्रश्न उत्तर सत्र।
और दोस्तों के बीच में गप्पे लड़ाना, आप अपने फ्रेंड से गप्पे लड़ा रहे हैं तो ये किसका एग्जाम्पल है? अनौपचारिक का। डॉक्टर से सलाह लेते समय बातचीत करना, अभी हमने कहा था ना स्थिति औपचारिक भी हो सकती है, अनौपचारिक भी हो सकती है। अब हमने अनौपचारिक का एग्जाम्पल क्या ले लिया, हम अपने फ्रेंड्स के साथ बातचीत कर रहे हैं, गप्पे लड़ा रहे हैं। अनौपचारिक का हमने क्या एग्जाम्पल ले लिया, हम अपने डॉक्टर के साथ हैं, उससे कोई सलाह मशवरा ले रहे हैं, अपनी समस्या बता रहे हैं, ये कौन सी स्थिति होगी? औपचारिक स्थिति। लेकिन इसमें क्या है, आमने सामने कम्युनिकेशन हो रहा है, हमारी जो स्थिति है कभी सेंडर की है और कभी रिसीवर की है। अब हम बात कर लेते हैं इसके एक और उदाहरण की कि जो अंतर्व्यक्तिक संचार है सबसे अधिक प्रभावी और आदर्श होता है। क्यों होता है सबसे अधिक प्रभावी और आदर्श? क्योंकि इसमें जो रिस्पांस है, जो फीडबैक है वो तुरंत होता है। ठीक है, ये एक औपचारिक स्थिति के संचार का उदाहरण है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके दो कारण हैं। हमने अभी कहा ना कि ये सबसे अधिक प्रभावी होता है और आदर्श होता है। क्यों? इसके दो कारण क्या है कि पहला तो इसमें ग्राही और संचारक के बीच हमेशा ही निकटता होती है और प्रत्यक्ष संपर्क होता है। ग्राही यानी कि सूचना को रिसीव करने वाला, ग्रहण करने वाला यानी प्राप्तकर्ता, संचारक जिसको हम बोलते हैं सेंडर या प्रेषक। अब इन दोनों के बीच में निकटता होती है और डायरेक्ट इनके बीच में संपर्क रहता है, इसलिए ग्राही को यानी कि प्राप्तकर्ता को जो सूचना प्राप्त कर रहा है किसी प्रस्तावित विचार या अभिमत को स्वीकार करने के लिए मनाना, प्रेरित करना और राजी करना आसान होता है। अब इन शब्दों का क्या मीनिंग है, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप अपने घर पे अपने पेरेंट्स के सामने अपनी कोई डिमांड रख रहे हो कि मुझे मोबाइल फ़ोन लेना है या मुझे ड्राइविंग सीखनी है। अब आपके पेरेंट्स को आपकी डिमांड सही नहीं लगी, उन्होंने आपको मना कर दिया। अब आपने अपना विचार रखा, अब उस अभिमत को स्वीकार करने के लिए आप उसको मना रहे हो, नहीं देखो पापा मुझे ड्राइविंग सीखने दो, हमारे घर के लिए बहुत इजी हो जाएगा, कोई भी काम है मैं आपका हाथ बटाऊंगी या मैं आपका हाथ बटाऊंगा, मोबाइल फ़ोन से मेरी स्टडीज़ हो जाएंगी। अब आप उनको मना रहे हो, प्रेरित कर रहे हो, राजी कर रहे हो, तो ये आपके लिए आसान हो जाता है। दूसरा इसका कारण है कि प्रस्तावित अभिमत के विषय में ग्राही की प्रत्यक्ष अनुक्रिया यानी जो डायरेक्ट रिस्पॉन्स है उसके रूप में त्वरित और दृढ़ प्रतिपुष्टि संभव है। तो इसलिए यही दो कारण हैं कि ये जो संचार है सबसे अधिक आदर्श होता है और सबसे अधिक प्रभावी होता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके थर्ड टाइप की, जो कि है समूह संचार यानी कि ग्रुप कम्युनिकेशन। अब इसमें क्या होता है, होता तो ये अंतर्व्यक्तिक संचार की तरह ही है, डायरेक्ट होता है बिल्कुल और व्यक्तिगत ढंग से होता है, लेकिन ये जो प्रक्रिया है इस संचार प्रोसेस में, इस कम्युनिकेशन प्रोसेस में दो से अधिक व्यक्ति शामिल होते हैं, क्योंकि इसका नाम है ग्रुप कम्युनिकेशन, समूह संचार, तो इसमें दो से अधिक व्यक्ति शामिल हैं, इसलिए इसका ये नाम है। होता ये बिल्कुल उसी की तरह जिसकी अभी हमने बात की थी। समूह संचार परस्पर स्वीकृत दृष्टिकोण और सामूहिक निर्णय को सुनकर बनाने में सहायता करता है। यानी पूरा ग्रुप कोई डिसीजन ले रहा है, पूरे ग्रुप की कोई धारणा है, कोई विचार है, कोई आइडिया है, और आत्म अभिव्यक्ति का अवसर देता है। पूरे ग्रुप के बीच में हम अपनी बात रख पाते हैं, ये हमारे कॉन्फिडेंस को भी बढ़ाता है और किसी सभा में व्यक्ति के प्रभाव को बढ़ाता है, जिससे समूह में उसका स्थान सुदृढ़ होता है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम कर लेते हैं। यह मनोविनोद और तनाव मुक्त होने में, समाजीकरण में और प्रेरित करने में सहायक होता है। यानी कि इस तरह के संचार से व्यक्ति तनाव मुक्त भी होता है और सोशलाइजेशन में भी हेल्प मिलती है, क्योंकि जहाँ पर हम रह रहे हैं अगर वहाँ अपनी बातचीत हम रख पाते हैं, अपने विचार साझा कर लेते हैं, तो हम तनाव मुक्त भी रहते हैं। समूह संचार को बढ़ाने के लिए कई प्रकार के दृश्य श्रव्य साधनों का प्रयोग किया जा सकता है। दृश्य श्रव्य साधनों से हमारा यहाँ आशय क्या है? ऑडियो विजुअल एड्स। किसी कंपनी को में कोई मीटिंग चल रही है, अब अलग-अलग तरह के साधनों का प्रयोग किया जा सकता है, पोस्टर्स का, पेंटिंग का, या फिर किसी प्रोजेक्टर का, या माइक का, किसी भी तरह के बहुत सारे ऑडियो विजुअल एड्स होते हैं जिनकी हम डिटेल से बात करेंगे, उनका प्रयोग किया जा सकता है। देखिए, समूह संचार का एक अच्छा एग्जाम्पल है कंपनी की मीटिंग, कि कोई व्यक्ति अपना जो प्रोजेक्ट है या कोई भी प्रेजेंटेशन है वो दे रहा है, अब बाकी जो सदस्य हैं वो सुन रहे हैं, उनमें से किसी ने अपना फीडबैक दिया, किसी ने अपना रिस्पॉन्स दिया, किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा, फिर उसको रिप्लाई मिला, तो इसमें सभी लोग भाग ले रहे हैं इस तरह के कम्युनिकेशन में, इसलिए हम इसको बोलते हैं ग्रुप कम्युनिकेशन। अब अगले की हम बात कर लेते हैं जिसे हम कहते हैं मास कम्युनिकेशन, यानी कि जनसंचार। ये शब्द आपने बहुत बार सुना होगा क्योंकि आजकल इसके लिए अलग-अलग तरह के कोर्सेज भी होते हैं, इसकी एजुकेशन भी होती है। ओके, प्रौद्योगिकी में महत्वपूर्ण विकास होने के परिणाम स्वरूप मतों, विचारों और नव परिवर्तनों या नए विचारों को समाज के विशाल हिस्से तक पहुंचाना संभव हो गया है। देखिए, हमारी जो टेक्नोलॉजी है आज बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई है, बहुत इंपॉर्टेंट उसमें चेंजेस आ गए हैं, बहुत एडवांस हो गई है। तो उसका क्या रिज़ल्ट निकला है कि हम अपने मत, अपने विचार, कोई भी न्यू आइडियाज़ हैं, है ना, कोई भी थॉट्स हैं, हम उनको समाज के एक बड़े हिस्से तक, हम यूँ कहें किसी सोसाइटी, किसी विलेज, किसी सिटी, स्टेट, कंट्री, पूरे वर्ल्ड तक पहुँचा सकते हैं। ये बिल्कुल संभव हो गया है। किसके कारण? टेक्नोलॉजी में जो डेवलपमेंट हुआ है। तो जनसंचार की एक परिभाषा हम ये भी दे सकते हैं कि किसी यांत्रिक युक्ति की सहायता से, जनसंचार यानी मास कम्युनिकेशन का क्या अर्थ है, किसी यांत्रिक युक्ति की सहायता से। यांत्रिक युक्ति से हमारा क्या आशय है, कोई न्यूज़पेपर हो सकता है, टीवी हो सकती है, रेडियो हो सकता है, ईमेल्स हो सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेजेस हो सकते हैं, ठीक है। यांत्रिक युक्ति की सहायता से संदेश को बहुगुणित करते जाने की प्रक्रिया। बहुगुणित से क्या आशय है, संदेश दो तक पहुंचा, चार तक पहुंचा, चालीस तक पहुंचा, या एक साथ ही पूरे जिले में, पूरे राज्य में, पूरे देश में पहुंचा और उन्हें जनता तक पहुंचाने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है नोटबंदी। देखिए, जब हमारे देश में नोटबंदी लागू हुई थी तो ऐसा नहीं है किसी को आज पता चला, किसी को दो साल बाद पता चला या किसी को चार साल बाद। क्या हुआ था, जैसे ही डिसीजन लिया गया नोटबंदी को, तुरंत ही देश के एक विशाल हिस्से तक ये सूचना पहुंच गई थी और यही है जनसंचार। अब इसके लिए किसका प्रयोग किया गया, टीवी का, न्यूज़पेपर का, रेडियो का, है ना, मैगजीन्स का, अलग-अलग तरीके से ये जो सूचना है पूरे देश तक पहुंच गई। इसी को हम क्या कहते हैं, जनसंचार। ठीक है, जनसंचार के साधन और माध्यम अलग-अलग हैं। रेडियो है, टीवी है, उपग्रह संचार है, न्यूज़पेपर है, मैगजीन्स हैं, ये सारे किसके साधन और माध्यम हैं, जनसंचार के। यानी किसी भी इंफॉर्मेशन को, किसी सूचना को, किसी आइडिया को, किसी आविष्कार को एक बड़ी जनता तक, जनता के विशाल हिस्से तक, लोगों के एक बहुत बड़े ग्रुप तक पहुंचाना, इसी को हम क्या कहते हैं, जनसंचार यानी कि मास कम्युनिकेशन। जनसंचार के दर्शकों और श्रोताओं की संख्या बहुत विशाल और विविधतापूर्ण है, ये बिल्कुल ठीक बात है। अब वो जो सूचना है ये बहुत सारे लोगों तक पहुंची, तो उसके जो दर्शक थे, जो श्रोता थे, वो बहुत अधिक विशाल और अलग-अलग जगह पर थे। ये परस्पर भिन्न-भिन्न प्रकार के और नाम रहित होते हैं और काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैले हुए होते हैं। देश और काल की दृष्टि से संप्रेषक से दूर स्थित होते हैं। संप्रेषक यानी सेंडर, अब जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है, जो सेंडर दे, है ना, सूचना दे रहा है, उस सेंडर से ये जो रिसीवर्स हैं, कोई कहीं बैठकर सूचना को रिसीव कर रहा है, कोई कहीं बैठकर, देश और काल, कोई किसी समय पर सूचना रिसीव कर रहा है, कोई किसी समय पर, तो इस दृष्टि से ये दूर स्थित होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं, इन्हीं कारणों से उनसे कोई सही, पूर्ण, प्रत्यक्ष और तत्काल प्रतिपुष्टि पाना संभव नहीं है। तो देखिए यही रीज़न है कि इसमें भी एक ड्रॉबैक होता है, जो डायरेक्ट फीडबैक या इंस्टेंट तुरंत जो प्रतिपुष्टि होती है, तत्काल प्रतिपुष्टि पाना संभव नहीं होता है। सही, पूर्ण और डायरेक्ट ये सारी प्रतिपुष्टि इसमें पाना संभव नहीं है। ये फीडबैक प्राप्त तो होती है लेकिन काफ़ी समय के बाद प्राप्त होती है और संचित रूप से प्राप्त होती है। अब हम इसके अगले टाइप की बात कर लेते हैं जो कि है अंतरा संस्था संचार यानी कि इंट्रा ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन।
अब हमने सबसे पहले नंबर पे किया था ना अंतरा व्यक्तिक, बिल्कुल उसी की तरह है ये अंतरा संस्था। इसमें क्या होता है, संस्थागत संचार सुव्यवस्थित संगठनों में होते हैं, यानी कि बिल्कुल जो मैनेज्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। मानवों की तरह ही जब लोग एक साथ किसी संस्था या संगठन में कार्य करते हैं तो संस्था भी संबंध स्थापित करती है और उन संबंधों का निर्वाह करती है। संस्था या हम किसी कंपनी को कह सकते हैं, किसी स्कूल को कह सकते हैं, किसी ऑफिस को कह सकते हैं, जिसमें लोग एक संगठन में, एक संस्था में कार्य करते हैं, तो उनके बीच में जो कम्युनिकेशन चलता रहता है, ये अपने माहौल में और अपने विभागों या अनुभागों के बीच संचार के विभिन्न स्तरों का प्रयोग करते हैं। हम एक स्कूल की बात करें तो कोई भी इंफॉर्मेशन है प्रिंसिपल से टीचर्स तक पहुंची, टीचर्स से स्टूडेंट्स तक पहुंची, या डायरेक्ट हो सकता है पेरेंट्स टीचर मीटिंग है तो सारे पेरेंट्स तक पहुंच गई, या असेंबली में प्रिंसिपल से सारे के सारे स्टूडेंट्स तक पहुंच गई। स्टूडेंट्स की कोई कंप्लेन है, कोई विचार है, वो डायरेक्ट प्रिंसिपल तक या टीचर से प्रिंसिपल तक पहुंचा। तो ये क्या हो रहा है, एक ही संस्था के बीच में काम चल रहा है, एक ही संस्था के बीच में विचारों का आदान प्रदान हो रहा है, सूचना का आदान प्रदान हो रहा है। इसलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, अंतरा संस्था संचार। ठीक है, प्रत्येक संस्था में पदों के अलग-अलग स्तर अथवा पदानुक्रम होते हैं। अभी हमने बात की थी ना, प्रिंसिपल से टीचर्स तक या प्रिंसिपल से वाइस प्रिंसिपल तक या इंचार्ज तक, उसके बाद बच्चों तक, पियोन को भी सूचना मिल गई, जो सामान्य उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए मिलकर कार्य करते हैं। सामान्य उद्देश्य यानी कि उस संस्था में सबके उद्देश्य लगभग समान होते हैं। अब अगर हम स्कूल की बात करें तो आप सब बच्चों का एक ही उद्देश्य होता है, अच्छी शिक्षा ग्रहण करना, और हम सब टीचर्स का क्या उद्देश्य होता है, आपको अच्छी शिक्षा देना। तो सारे मिलकर उसी उद्देश्यों के लिए कार्य करते हैं। ऐसी संस्थाओं में सूचना का प्रवाह समान स्तर पर दो तरफा होता है और विभिन्न स्तरों के बीच एक तरफा होता है। देखिए, दो तरफा और एक तरफा यानी कि जब आप असेंबली में कोई सूचना ग्रहण कर रहे हैं, प्रिंसिपल ने बोला, आपने सुना, असेंबली ख़त्म, वो एक तरफा हो गया। ठीक है, या फिर टीचर ने नोटिस बोर्ड पे कोई सूचना लगा दी है, आप सबने उस सूचना को पढ़ लिया, ये एक तरफा। लेकिन आप डायरेक्ट प्रिंसिपल से बात कर रहे हैं, टीचर से डायरेक्ट बात कर रहे हैं, पेरेंट्स टीचर मीटिंग हो रही है, जहाँ दो तरफा हो रहा है, तो ये दोनों तरफ से हो सकता है। लेकिन इसमें क्या होता है, एक ही संस्था के सदस्यों के बीच में संचार चल रहा है। मैं बार बार एक ही संस्था क्यों कह रही हूँ, क्योंकि हमारा अगला जो क्लासिफिकेशन है उसमें एक संस्था के बीच में नहीं होगा, बल्कि अलग-अलग संस्थाओं के बीच में होगा, जिसे हम कहते हैं अंतः संस्था संचार यानी इंटर ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन।
इसका संबंध किसी संस्था द्वारा अन्य संस्थाओं के साथ, देखिए अब बात आ गई ना, एक संस्था अन्य संस्थाओं के साथ आपसी सहयोग और समन्वय से काम करने के लक्ष्य की दृष्टि से विकसित संचार प्रणाली से है। यानी कि आपस में कॉपरेशन से, कोऑर्डिनेशन से जब काम किया जाता है विभिन्न संस्थाओं के साथ, उसी को हम कहते हैं अंतः संस्था संचार। इसका हम छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमारे जो कंट्री में, देश में जो विकासात्मक कार्यकलाप होते हैं उनमें क्या होता है, जो टेक्निकल हेल्प है और फाइनेंशियल हेल्प, ये किसके द्वारा दी जाती है? अंतर्राष्ट्रीय अभिकरणों के द्वारा। ठीक है, अब उसमें प्रशासनिक हेल्प की भी ज़रूरत पड़ती है, तो प्रशासनिक सहायता किसके द्वारा दी जाती है? केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा। तो क्या होता है, ये सारे मिलकर कार्य करते हैं और अब इनके बीच में जो संचार होगा उसे हम क्या कहेंगे? अंतः संस्था संचार। ठीक है, अब हमारे अगले टाइप की बात कर लेते हैं, संचार के साधन और विधि पर आधारित वर्गीकरण। ये हमारा थर्ड चल रहा है, ठीक है, क्योंकि हमने सेकंड के सिक्स कंप्लीट कर लिए। अब थर्ड है classification on the basis of means और मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी साधन कौन से हैं। इसमें हमारे पास दो टाइप हैं, शाब्दिक अथवा मौखिक यानी कि वर्बल कम्युनिकेशन, और सेकंड है हमारा गैर शाब्दिक यानी कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अब सबसे पहले हम पहले की बात कर लेते हैं, शाब्दिक या मौखिक संचार। नाम से ही स्पष्ट है, इसमें शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, श्रवण साधन अथवा मौखिक माध्यम जैसे बोलना, गाना और कभी-कभी स्वर का लहजा भी मौखिक संचार के लिए महत्वपूर्ण है। अब बोलना और गाना, ये तो आप अच्छे से समझ गए कि हम बोलकर शब्दों से अपनी बात रख देते हैं, कई बार हम गाने से अपनी बातचीत रख लेते हैं, लेकिन लहजा बदलना यानी कभी-कभी स्वर का लहजा, ये कैसे मौखिक संचार का महत्वपूर्ण साधन है। देखिए, घर पर आपने अपना कोई विचार रखा या कोई ऐसी बात बोली, अब आपके मम्मी पापा को वो बात सही लगी तो बोलते हैं अच्छा, मीन्स आपको समझ आ जाता है उनके लहजे से कि दे आर हैप्पी, कि वो खुश हैं, लेकिन आपकी बात उनको बिल्कुल पसंद नहीं आई। अब वो क्या बोलते हैं, अच्छा। अब आपको इस लहजे से समझ आ गया कि मेरी बात बिल्कुल सही नहीं है, मम्मी पापा को पसंद नहीं आ रही। या अगर आपकी ऐसी कोई बात है जिसे सुनकर वो उदास हो गए हैं तो वो क्या बोलेंगे, अच्छा। अब तीनों में शब्द तो सेम था लेकिन स्वर का लहजा बदल गया, तो ये जो स्वर का लहजा है ये भी मौखिक संचार के लिए महत्वपूर्ण है। इसके बहुत सारे और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। अनुसंधान से स्पष्ट है कि सभी व्यक्ति अपने सक्रिय समय का लगभग 70% समय, 70% समय मौखिक रूप से संचार करने अर्थात सुनने, बोलने और जोर से पढ़ने में बताते हैं। यानी कि थ्योरीज, अनुसंधान ये कहती हैं।
कि एक व्यक्ति है अपने एक्टिव टाइम का 70 परसेंट टाइम मौखिक या शाब्दिक संचार में बिताता है, यानी कि मौखिक रूप से संचार करने यानी शब्दों से सुनने में, बोलने में और जोर से पढ़ने में बिताता है। अब हम बात कर लेते हैं हमारे सेकंड टाइम की, जो कि है गैर शाब्दिक संचार यानी कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। देखिए ये जो गैर शाब्दिक संचार है ये उनके लिए एक वरदान है जो बोल नहीं सकते या सुन नहीं सकते, लेकिन जो बोल सकते हैं और सुन भी सकते हैं वो भी इसका प्रयोग करते हैं। कैसे? संचार के गैर शाब्दिक साधन हैं हाव भाव, मुख मुद्राएं, मिजाज, भंगिमाएं, नेत्र संपर्क यानी कि आई कांटेक्ट, स्पर्श, टच, पराभाषा, लिखाई, पहनावा यानी हमारा ड्रेस सेंस और केश सज्जा आदि, साथ ही वास्तुकला, प्रतीक, संकेतों की भाषा जैसे कुछ जनजातीय लोगों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले धूम्र संकेत। अब ये सारे के सारे क्या हैं? गैर शाब्दिक संचार के उदाहरण हैं। देखिए हमारा आई कांटेक्ट कैसे गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण हो सकता है? हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो हमारे आई कांटेक्ट से पता चलता है। हम जब कॉन्फिडेंट हैं तो हमारा आई कांटेक्ट काफ़ी अच्छा होता है। जब हमारा कॉन्फिडेंस सही नहीं है, हम इधर देख रहे हैं उधर देख रहे हैं, है ना, तो ये किसका एग्जाम्पल है? गैर शाब्दिक संचार का। हम बात करें पहनावा किस तरह से गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण हो सकता है। देखिए हमारे यहाँ पर कुछ जो प्रोफेशंस है, कुछ व्यवसाय हैं, उनकी यूनिफॉर्म होती है तो हम तुरंत देखकर पहचान जाते हैं। सामने वाले ने कुछ बोला नहीं लेकिन खाकी रंग की वर्दी पहनी हुई है, हम समझ गए ये पुलिस वाला है, ठीक है, काले रंग का कोट पहना हुआ है। अब उसने नहीं कहा कि मैं वकील हूँ, लेकिन हम बिना बोले ही समझ गए कि वो वकील है, गले में स्टेथोस्कोप है, हम समझ गए कि वो डॉक्टर है। तो पहनावा भी गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण है। अब जो केश सज्जा है वो गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण कैसे हो सकती है? आप घर पे गए, आपने देखा मम्मा ने बहुत अच्छा सा हेयर स्टाइल बनाया हुआ है, बिल्कुल रेडी हैं, वो अच्छे कपड़े पहने हुए हैं। अब आप मम्मा के बिना कहे ही समझ जाते हैं कि मम्मा तैयार होके किसी पार्टी में या कहीं फंक्शन में या किसी रिश्तेदार के यहाँ जा रही है। आप अगले दिन घर पे पहुँचे, वो बिल्कुल घर के नॉर्मल कपड़ों में है, उनके बाल भी बिखरे हुए हैं। अब आप समझ जाएंगे कि मम्मा घर पे ही रहेंगी या उनका मूड ठीक नहीं है, या ऐसी बहुत सारी बातें होती हैं जो हम बिना शब्दों के ही समझ जाते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है हमारी मम्मा की आंखें। हम घर पे गए, मम्मा हमें ऐसे घूर के देख रही है और हम समझ गए कि आज मम्मा गुस्से में है, हमने ऐसा कोई काम किया है जो हमें नहीं करना चाहिए था, ठीक है। देखिए आंखें भी हमारी जो हमारे फेशियल जो एक्सप्रेशंस है वो भी गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण है। हम जब सरप्राइज़ हो जाते हैं तो हम इस तरह से अपनी आंखें बड़ी कर लेते हैं, है ना। जब हम डर जाते हैं तो हमारे फेस पे वो झलक जाता है, खास करके बच्चों के फेस पे तो डर साफ दिखाई देता है। जब हम गुस्से में होते हैं तो हम अपनी आंखें इस तरह से कर लेते हैं। हम खुश हैं, हमारी स्माइल इतनी बड़ी हो जाती है। हम उदास हैं तो हमारे होंठ नीचे की तरफ लटक गए हैं, ठीक है। हमारा जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो भी गैर शाब्दिक संचार का उदाहरण है, ठीक है।
हम अलग अलग अवसरों के लिए अलग अलग पोशाक पहनते हैं। हमने अभी बात की ना, ब्राइडल जो ड्रेस होता है वो अलग होता है, हमें शादी में जाना है वो ड्रेस हमारा अलग होता है, हम नाइट वियर्स में हैं इट मीन्स हम सोने जा रहे हैं, तो अलग अलग अवसरों के लिए अलग अलग पोशाक पहनी जाती है, जो कि गैर शाब्दिक संचार का एक उदाहरण है। वास्तव में हमारी पोशाक पहनने की शैली हमारे कुछ कहे बिना भी हमारे व्यक्तित्व और हमारी मनोदशा को जाहिर करती है। ये बिल्कुल ठीक बात है। एक व्यक्ति की जो पर्सनैलिटी है वो उसके ड्रेस से पता चलती है, है ना। ये कुछ उदाहरण हैं आपके गैर शाब्दिक संचार के। मैंने आपको पहले भी बताया, व्हाट्सएप पे जो हम स्माइलीज यूज़ कर रहे हैं वो भी गैर शाब्दिक संचार का ही एक उदाहरण है। अब हम बात कर रहे हैं on the basis of senses, यानी एक से अधिक इंद्रियों से काम में लेने के आधार पर वर्गीकरण, यानी हम केवल अपने कानों का प्रयोग कर रहे हैं, हम आंखों का प्रयोग कर रहे हैं, या हमारी आंखों का और कानों का दोनों का प्रयोग कर रहे हैं। कौन कौन सी सेंसेस का हम प्रयोग कर रहे हैं उसके आधार पर तीन हैं, श्रव्य, दृश्य और श्रव्य दृश्य। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑडियो एड्स की, उसके बाद विजुअल की और फिर ऑडियो विजुअल एड्स की। देखिए, क्या आपने कभी यह जानने की कोशिश की है कि किताब में पढ़ने की तुलना में अगर केवल टीवी पर अथवा जीवंत लोक नृत्य या शास्त्रीय नृत्य प्रस्तुति की देखने से अपनी समृद्ध परंपरा के बारे में जानने समझने में अधिक आसानी होती है और यह अधिक रुचिकर होता है। थोड़ी सी टफ सेंटेंस लग रहा है, इसको अभी इजी बना देते हैं कि अगर मैं आपको बताऊं कि आपका जो क्लासिकल डांस है या कोई फोक डांस है उसमें इस तरह का संगीत होता है, इस तरह के हाव भाव होते हैं या उसमें इस तरह का ड्रेस पहना जाता है, ये केवल आप बुक में पढ़ लें, ठीक है, तो आपको कितना समझ में आएगा, कम समझ में आएगा। मैं आपको बता रही हूँ थोड़ा सा ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन डायरेक्ट आप उसको टीवी पर ही देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा, इस ड्रेस की मैं बात कर रही थी कि इस तरह के नृत्य में इस तरह की ड्रेस होती है, इस तरह का म्यूज़िक होता है, इस तरह के स्टेप्स होते हैं, इस तरह के फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं, है ना। तो अब आपको वो लोक नृत्य या शास्त्रीय नृत्य बहुत आसानी से समझ में आ जाता है और अधिक इंटरेस्टिंग भी लगता है, अधिक रुचिकर भी लगता है। तो देखिए, संचार के प्रकार की अगर हम बात करें तो श्रव्य में रेडियो, यानी जिसके लिए हम केवल अपने कानों का प्रयोग कर रहे हैं, हम केवल सुन सकते हैं। कोई भी रिकॉर्डिंग है, सीडी प्लेयर है, कोई व्याख्यान है, या हमारा जो लैंडलाइन या बेसिक मोबाइल फ़ोन है उसमें जो कम्युनिकेशन हो रहा है उसमें हम केवल अपने कानों का प्रयोग कर रहे हैं, तो वो कौन सा है, श्रव्य। दृश्य की बात करें, कोई भी चार्ट है, पोस्टर है, कोई प्रिंटेड मटेरियल है, कोई बुक है, है ना, कोई भी इमेज है, कोई पोस्टर है, तो ये सारे किसके उदाहरण है, दृश्य के। श्रव्य दृश्य की हम बात करें तो टेलीविज़न, जिसमें हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं।
कोई वीडियो फिल्म है या मल्टीमीडिया मोबाइल है या इंटरनेट है, जिसमें कि हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, अपने कानों का और आँखों का दोनों का इस्तेमाल करते हैं। अब एक छोटा सा चार्ट है आपके लिए, हमारी इंद्रियाँ और संचार। इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताया गया है कि लोग जो पढ़ते हैं उसका 10% तक याद रखते हैं। अब हमने केवल पढ़ा, हमने इसमें किसका प्रयोग किया? दृश्य का, यानी अपनी आँखों का। चाहे कोई मैगजीन है, न्यूज़पेपर है, हमारी कोई बुक है, कोई प्रिंटेड मटेरियल है, हमने उसको पढ़ा तो हमें कितना परसेंट याद रहेगा? केवल 10%। अगर हमने उसको सुना तो हमें कितना याद रहेगा? 20 से 25%। यहाँ हमने सुना और हमने किसका यूज़ किया? श्रव्य का, अपने कानों का। अब लोग जो देखते हैं उसका लगभग 30 से 35% तक उनके दिमाग में रहता है, यानी अब हम देख रहे हैं, ठीक है। तो हमने देखा, हमने किसका प्रयोग किया? दृश्य का। अब देखा भी है और सुना भी है तो उसका 50% या उससे अधिक वो याद रखते हैं, देखा भी और सुना भी। अभी मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल दूंगी जिससे आपको पूरा चार्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब लोग जो देखते हैं, सुनते हैं और करते भी हैं, यानी अब यहाँ पे हमारा पार्टिसिपेशन भी शामिल है, तो उसका 80 से 85% या उससे अधिक याद रख लेते हैं। क्यों? देखा भी, सुना भी और किया भी, यानी अधिक इंद्रियों से काम लेने पर अध्ययन अधिक स्पष्ट रूप से समझ में आता है और स्थायी रहता है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं कि मैंने आपको बताया रामायण के बारे में या महाभारत के बारे में, ठीक है। हम रामायण की बात कर लेते हैं। आपने किसी बुक में पढ़ा है कि राम के बारे में, सीता के बारे में, वनवास के बारे में। अब आपको केवल कितना याद रहेगा? 10%। लेकिन आपने उसको सुना भी, आपने पढ़ भी लिया और आपको टीचर ने एक्सप्लेन भी कर दिया है, तो आपको कितना याद रहेगा? 20 से 25%, क्योंकि आपने बुक में तो पढ़ा लेकिन टीचर ने भी एक्सप्लेन किया है राम जी कौन थे, सीता कौन थी, उनको वनवास कैसे हुआ, ठीक है, अयोध्या के बारे में। तो अब आपको कितना याद रहेगा? 25%, ठीक है। अब आपने कहीं पर रामलीला का या रामायण का मंचन देखा, कोई नाटक देखा रामलीला से संबंधित, रामायण से संबंधित, अब आपको कितना याद रहेगा? 30 से 35%। अब आपने उसको देखा है, सुना है, टीवी पर आपने रामायण को डायरेक्ट देख लिया, अब आपको अच्छे से याद हो जाता है, आपको दिख जाता है, अच्छा राम जी ऐसे दिखते थे, वो इस तरह के वेशभूषा धारण करते थे, सीता माँ ऐसी दिखती थी, अब वो आपको ज़्यादा याद रहेगा। लेकिन आपने उसमें पार्टिसिपेट किया है, राम का या सीता का रोल अदा किया है, तो वो आपको और ज़्यादा याद रह जाता है, आपके दिमाग में और ज़्यादा रह जाता है। हमारा कोई डांस है, क्लासिकल डांस, वो भी इसका एक एग्जाम्पल है। मैंने आपको बताया पंजाब का प्रसिद्ध नृत्य है भांगड़ा। अब आपने अगर उस भांगड़ा को केवल मुझसे सुना कि इस तरह के बोल होते हैं, इस तरह की वेशभूषा होती है, इस तरह के उसमें स्टेप्स होते हैं, आपको उतना याद नहीं रहेगा। लेकिन आपने उसको देख लिया टीवी पर या लाइव किसी परफॉर्मेंस को, आपको और ज़्यादा याद रहेगा और ज़्यादा समझ में आएगा। अब आपने उसको सीख कर 15 अगस्त या 26 जनवरी पे खुद से उसमें पार्टिसिपेट किया है तो आपको वो क्लियर अच्छे से समझ भी आ जाएगा और याद भी रहेगा। तो इसलिए जब हम अधिक इंद्रियों से काम लेते हैं तो जो अध्ययन होता है अधिक स्पष्ट रूप से समझ में आ जाता है। अब हम कर रहे हैं एक छोटी सी एक्टिविटी, ये भी किसका एग्जाम्पल है, अधिक इंद्रियों का, क्योंकि अभी आप देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं और इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, तो ये आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसलिए मैं आपको हमेशा कहती हूँ आपकी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो आपको करनी है। तो आज की हमारी एक्टिविटी क्या है, क्या आपको देश के किसी ग्रामीण क्षेत्र में या किसी गाँव में, छोटे शहर में रहने या वहाँ जाने का मौका मिला है? आपको अपना अनुभव बताना है कि वहाँ उन्नत प्रौद्योगिकी और संचार के चिन्ह जैसे मोबाइल फ़ोन, फैक्स मशीनें और अन्य उपस्कर, बिजली के खंभे या ऐसी कोई वस्तुएं हैं, और वहाँ के नौजवान, महिलाएं और बूढ़े लोगों से मिलने और उनसे बातचीत करने का अनुभव कैसा रहा। इससे आपको क्लास में डिस्कशन करना है, अपनी फैमिली के साथ डिस्कशन करना है और इस वर्क में जो संचार के विभिन्न साधन, माध्यम और प्रकार हैं, जो स्तर हैं, उनकी एक सूची बनानी है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कम्युनिकेशन प्रोसेस की, संचार की प्रक्रिया की। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.